So hey guys, welcome back to fast and studious. This is Ajay Singh from NIT Kurukshetra. भाई आज की वीडियो इतनी तगड़ी होने वाली है, ठीक है। जो भी तुमने थंबनेल में पढ़ा है एकदम करेक्ट बात है, कुछ भी मैंने झूठ नहीं बोला उसमें, ठीक है। यही मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। What if I say I am not joking? क्या सच में भैया अगले 10 मिनट में आप 80 नंबर बढ़ाने की एडवाइस दे सकते हो या इवन बढ़वा भी सकते हो? कैसे, आओ पता लगाते हैं इस वीडियो में। और मैं गारंटी ले रहा हूं भाई, आराम से 70 से 80 नंबर का तुम बूस्ट पा सकते हो अगले दो दिन के अंदर इस वीडियो को देखने के बाद। तो एंड तक वीडियो को देखना, भले ही स्पीड बढ़ा लो लेकिन स्किप मत करना, बहुत बड़ा ब्लंडर कर रहे होगे, समझ नहीं आएंगी वरना आधी बातें, ठीक है। Plus 80 marks increase with this super hack. क्या है क्या भैया ये बताना जरा, तो वेट करो भाई, पूरा डिटेल में बात करेंगे इसके बारे में। रेडी हो? बिल्कुल रेडी है भैया। तुमको थोड़ा सा, थोड़ा सा फील दे देते हैं टॉपिक क्या होने क्या वाला है। Do you know out of 42 sub topics in rotation motion only 3 to 4 are mostly asked in JEE. किसी ने रोमो पढ़ा होगा, हो सकता है तुमने इलेवेंथ में रोमो पढ़ा हो, किसी ने ड्रॉप ईयर में रोटेशन मोशन पढ़ा हो, तो भाई तुम्हें पता है पूरे पूरे 80 80 90 90 पेजेस लग जाते हैं रोटेशन मोशन की थ्योरी खत्म होने में। अराउंड 42 टॉपिक्स है जो मैंने अपनी नोट्स वाली कॉपी में गिने हैं, और पूछे कितने जाते हैं भाई, 90% ऑफ the time सिर्फ और सिर्फ 3 से 4 टॉपिक ही पूछे जाते हैं। तो भैया हम 42 में से 3 माइनस करें तो हम अराउंड 39 टॉपिक्स ऐसे पढ़ रहे हैं जिनकी एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी ऑलमोस्ट जीरो है। क्यों पढ़ते हैं हम वो हमें नहीं पता। हाँ देखो अच्छी बात है अगर हम पूरा चैप्टर डेप्थ में पढ़ते हैं उससे हम कंसेप्चुअली स्ट्रांग होते हैं JEE एडवांस के लिए, लेकिन अगर अभी हम JEE Mains की बात करें भाई तुम 39 टॉपिक्स बेकार के पढ़ रहे हो, और ये सिर्फ रोटेशन मोशन में नहीं है, this applies to all the other chapter of physics chemistry, ठीक है। मैथ्स की हम बात नहीं करेंगे क्योंकि मैथ्स में कुछ भी वो पूछ लेते हैं, लेकिन हाँ फिजिक्स केमिस्ट्री में हम सर्टेनली बात कर सकते हैं। तो मैंने यही आज दिमाग में रखा और तुम लोग के लिए ऐसे बेहतरीन सब टॉपिक्स निकाल के लेके आया हूं। हर टॉपिक से तुम्हारे प्लस फोर मार्क्स कंफर्म हो रहे होंगे। और मान लो तुमने कोई टॉपिक छोड़ रखा है, पूरा चैप्टर छोड़ रखा है, मान लो इन आयनिक इक्विलिब्रियम तुमने छोड़ रखा है दोस्त, तो भाई आयनिक इक्विलिब्रियम को तुम पूरा क्यों छोड़ रहे हो? एक छोटा सा सब टॉपिक 15 मिनट का कर जाओ, 10 उस पर क्वेश्चन लगा लो, भाई तुम्हारे 4 मार्क्स पूरे पूरे 90% प्रोबेबिलिटी है कि उससे क्वेश्चन आ जाएगा। 90 तो थोड़ा ज्यादा बोल दी, लेकिन 70-80% प्रोबेबिलिटी है तुम्हारा क्वेश्चन बन रहा होगा। फील आ गई टॉपिक की आज की, मजा आने वाला है। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी telegram की, वहां से तुम ज्वाइन कर लेना telegram पे, पूरी पीडीएफ तुमको वहां मैं प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो अभी के अभी वीडियो को लाइक कर दो क्योंकि बहुत मेहनत लगी है दोस्त इस वीडियो बनाने में, रिसर्च करने में, ठीक है। चलो, so minimise your efforts and work smartly, ठीक है, यही हमारे चैनल का मोटो है, ठीक है। चलो फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फिजिक्स की बात करेंगे। फिजिक्स में मैं ऐसे 12 टॉपिक सब टॉपिक्स ढूंढ के आया हूं जो कि तुम्हें करने हैं अगर तुमने नहीं करे हैं तो, ठीक है। सबसे पहला आता है हमारा, थोड़ी स्पीड बढ़ाएंगे, कैलोरीमेट्री आता है जो कि पार्ट है हीट का। दूसरे नंबर पे आता है आइसोथर्मल एंड एडियाबैटिक कर्व्स के बारे में पढ़ना जो कि पार्ट है थर्मोडायनेमिक्स का, ठीक है। ये दोनों टॉपिक एकदम 15-15 20-20 मिनट में हो सकते हैं, ठीक है। या तो तुम डीसी पांडे का यूज कर लो फिजिक्स के लिए, या वन शॉट वीडियोस से स्किप करके इन सब टॉपिक्स के बारे में पढ़ लो।
थर्ड आता है डॉपलर इफेक्ट, बहुत इंपॉर्टेंट, हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी ले रहा हूँ क्वेश्चन आ रहा होगा हर शिफ्ट में। ऑर्गन पाइप का भी 80 टू 70 परसेंट प्रोबेबिलिटी है, साउंड वेव का ये सब टॉपिक है। फिफ्थ नंबर आता है कैविटी क्वेश्चन, सेंट्रोमर्स से ये बिलोंग करता है टॉपिक। भाई कितना बड़ा चैप्टर है सेंट्रोमर्स, लेकिन कैविटी प्रॉब्लम्स बहुत इजी होती हैं, बहुत ही कम टाइम में तुम कर सकते हो, खाली कैविटी प्रॉब्लम्स पे वर्क करना, ठीक है। कैविटी प्रॉब्लम मतलब एक बड़े से स्ट्रक्चर में कैविटी बना के उसका सेंट्रोमास निकालना होता है, ठीक है। कॉन्सेप्ट चैलेंजिंग है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। सिक्स नंबर आता है हमारा collision in one D and two D, जो कि वर्क पावर एनर्जी का पार्ट है, ठीक है। ये topic hardly thirty minutes theory है और एक घंटा प्रॉब्लम सॉल्विंग है, डेट्स इट, ठीक है, डेट्स इट, इतने में हो जाएगा। चलो मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस belongs to rotation motion, जैसा मैंने भी ऊपर तुमको समझाया था रोटेशन मोशन से, आ, एक मिनट गाइस, अरे फोन, ठीक है, रोटेशन मोशन से मोमेंट ऑफ इनर्शिया सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। 42 टॉपिक्स में से सबसे important topic moment of inertia है। अगला आता है screw gauge and vernier caliper, जो यूनिट्स एंड डायमेंशन का सब टॉपिक है। उसके बाद आता है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, जो कि मॉडर्न फिजिक्स, इतना बड़ा वास्ट चैप्टर है भाई, सत्तर अस्सी सब टॉपिक्स का उसके अंदर, लेकिन फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जो कि सिर्फ एक टॉपिक है, यानी कि हम सत्तर टॉपिक्स में से 69 टॉपिक्स ऐसे हैं जिनकी प्रोबेबिलिटी कम है एग्जाम में आने की, और जो यह फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है उसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा एग्जाम में आने की। रे ऑप्टिक्स की बात करें, रे ऑप्टिक्स में लेंस थ्योरी एंड प्रिज्म से क्वेश्चन आ रहा होता है। रे ऑप्टिक्स कितना बड़ा है तुम लोग ने पढ़ा होगा, मेरी खुद की डेढ़ कॉपी भरी है रे ऑप्टिक्स करने में, लेकिन क्वेश्चन कहां से आता है? मोस्टली सेवेंटी परसेंट चांसेस है, बल्कि एट्टी परसेंट चांसेस है तुम्हारे लेंस थ्योरी और प्रिज्म से क्वेश्चन आ जाएगा। तो भैया अगर पूरा रे ऑप्टिक्स छोड़ के जा रहे हो, खाली एक लेंस थ्योरी का सब टॉपिक पढ़ लो और प्रिज्म पढ़ लो, ठीक है। हार्डली तुम तीन घंटे के अंदर कर सकते हो प्रॉब्लम प्रैक्टिस के साथ। प्रॉब्लम कहां से करनी है, पीवाईक्यूज लगा लेना दस पंद्रह जितने हो पा रहे हैं, अच्छी बात है, ठीक है। अगला आता है हमारा फ्लूइड डायनामिक्स, ठीक है। फ्लूइड डायनामिक्स में क्या है भैया, बर्नौली थ्योरम का एप्लीकेशन, ठीक है। पानी में भैया वो बॉल वॉल डुबो देंगे, ठीक है, डुबो देंगे, उसमें पूछेंगे कौन कौन सी फोर्स लग रही है, कैसे उस फोर्स को बैलेंस करते हैं वेट के साथ। अप अपवर्ड थ्रस्ट वगैरह के बारे में तो थोड़ा सा पढ़ लेना, दैट्स इट भाई। पूरा फ्लूइड डायनामिक्स में खाली बर्नौली थ्योरम और अपवर्ड थ्रस्ट लग रही होती है और कुछ नहीं होता है फ्लूइड डायनामिक्स में, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, ग्यारह टॉपिक्स ही हो गए हमारे, आगे बढ़ते हैं। केमिस्ट्री की अब बात करते हैं दोस्त, ठीक है। फिजिक्स हमने देख ली, केमिस्ट्री में पहला टॉपिक आता है सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट, और ये भैया किसका है, आयनिक इक्विलिब्रियम का सब एक टॉपिक है भाई, कितना इजी है, ठीक है। इसमें के एस पी निकालने को बार बार हमसे पूछा जाता है। तो अगर तुम आयनिक इक्विलिब्रियम में खाली सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट का सब टॉपिक पढ़ जाते हो तो भैया सेवेंटी परसेंट चांस है तुम आयनिक का क्वेश्चन वहां पे तुम्हें मिल जाएगा एग्जाम में, ठीक है। ये मैंने रिसर्च डेटा बता रहा हूँ, खुद मैंने पेपर एनालाइज करे हैं तब जाके मैंने ये सब निकाल के रखा है। मोल कंसेप्ट इतना बड़ा चैप्टर है, क्वेश्चन ज्यादातर आ रहा होता है लिमिटिंग रिएजेंट का, ठीक है। तो लिमिटिंग रिएजेंट पंद्रह मिनट का टॉपिक है, एक घंटे की क्वेश्चन प्रैक्टिस से तुम मोल कॉन्सेप्ट में सेवेंटी परसेंट प्रोबेबिलिटी के साथ क्वेश्चन बना सकते हो। नर्न्स्ट इक्वेशन की बात करें तो भैया इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का सब टॉपिक है, इतना बड़ा है नर्न्स्ट इक्वेशन, ठीक है, लेकिन नर्स्ट इक्वेशन, सॉरी इतना बड़ा है इलेक्ट्रोस्टैटिक, लेकिन नर्स्ट इक्वेशन बहुत छोटा उसका पार्ट है। ऐसे ही इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का एक और पार्ट है फेराडेज लॉ, जिसमें भैया करंट निकालना होता है, सिंपल सा एक फॉर्मूला यूज हो रहा होता है उसमें I T upon F वाला, वो भी तुम देख लेना। देख रहे हो पूरा तुम्हारे चैप्टर को शॉर्ट लिस्ट करके दो दो सब टॉपिक बता दिए मैंने। केमिकल काइनेटिक्स की बात करें, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन से खाली क्वेश्चन पूछा जाता है मोस्टली 80 टू 90%। लिक्विड सॉल्यूशन की बात करें, खाली एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट और freezing in melting, sorry depression in freezing point के बारे में पूछा जाता है, इससे ज्यादा वो पूछते ही नहीं है कभी भी, ठीक है। पूछा तो भाई बहुत ही कम पूछेंगे। अगला आता है हमारा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स। इसमें हमें पेयर्ड और अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की कैलकुलेशन करना आना चाहिए बस। अगर तुम ये करना सीख गए तो तुम्हारा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड पूरा हो गया। भाई मेरी खुद के 50 पेज भरे हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की थ्योरी थ्योरी करने में, ठीक है। और ये जो मैंने तुमको बताया ये सब टॉपिक 90% पूछा जाता है, तुम क्वेश्चन उठा के देख लेना प्रीवियस ईयर वाले, और इस सब टॉपिक को तुम 30 मिनट्स के अंदर समझ सकते हो, इवन लेस, ठीक है, 30 मिनट से भी तुम कम समझ सकते हो इस सब टॉपिक को। या तो वन शॉट वीडियो देख लो या किसी बुक से रीडिंग मार लो, पीवाईक्यूज लगा लो। अगला आता है ऑर्गेनिक की तरफ आ गए हम। अगला आता है एट्थ नंबर पे एल्कोहल्स एंड ईथर का जो सब टॉपिक है वो है Williamson synthesis of ether. Ninth वाला भी अल्कोहल फिनॉल ईथर का सब टॉपिक है, reaction of H I with ether. ये दो रिएक्शन है खाली अल्कोहल फिनॉल ईथर की, ठीक है। इन दो रिएक्शन से हर क्वेश्चन आ रहा होता है। और ये देखो हो सकता है स्पेसिफिकली तुमको क्वेश्चन देखने को ना मिले, लेकिन पार्ट जो पूरी पूरी लंबी लंबी रिएक्शंस होती है, क्वेश्चंस होते हैं, उनमें इन दोनों रिएक्शन का 100% यूज हो रहा होगा एक ना एक शिफ्ट में, गारंटी ले रहा हूं उस चीज की मैं। तो ये दोनों रिएक्शन रट जाओ, बहुत इजी है। मैंने अपने ऑर्गेनिक के क्रैश कोर्स में ये सारी ही रिएक्शंस करा, करा रखी है, तो डिस्क्रिप्शन में ऑर्गेनिक का क्रैश कोर्स की लिंक दे दूंगा। सिर्फ 4 घंटे का क्रैश कोर्स है, पूरी ऑर्गेनिक chemistry करा रखी है, उसमें सब कवर कर रखा है, ठीक है। तो ये दोनों जरूर पढ़ लेना। 10वें नंबर पे आते हैं ओजोनोलाइसिस के बारे में देखते हैं। हाइड्रोकार्बन से एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है ओजोनोलाइसिस, ये भी मैंने अपने ऑर्गेनिक के क्रैश कोर्स में ले रखा है, ये सभी ले रखा है मैंने, ठीक है। इलेवेंथ नंबर पे आता है हमारा aldol, Cannizzaro and Grignard reagent attack on carboxylic, sorry carbonyl compounds, ये एल्डिहाइड एंड कीटोन का सब टॉपिक है, ठीक है। एल्डोल और कैनिजारो ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, इतना बड़ा टॉपिक है एल्डिहाइड कीटोन, लेकिन खाली दो टॉपिक से मोस्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इनके बारे में तुम पढ़ लेना। कार्बोक्सिलिक एसिड येट अगेन बहुत ही गंदा कंफ्यूजिंग चैप्टर, लेकिन खाली दो रिएक्शन पूछी जाती हैं ज्यादातर। बीटा कीटो एसिड का हीटिंग में क्या होता है और एस्टरीफिकेशन क्या होता है, दोनों ही निहायत ही आसान है। इसमें भैया क्या होता है, बीटा कीटो को एसिड कर दोगे, बीटा कीटो एसिड्स को अगर हीट कर दोगे तो CO2 निकल जाता है, और एस्टरीफिकेशन तुम्हें पता ही है, जहां भी तुमको अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक एसिड दिख जाए तुम सोचना एस्टरीफिकेशन हो रही है। ये सब मैंने कवर करा है अपने ऑर्गेनिक के क्रैश कोर्स में, देख लेना। अटैक ऑफ ग्रिग्नार्ड रिएजेंट और कार्बोक्सिलिक डेरिवेटिव्स, ये भी कार्बोक्सिलिक एसिड का पार्ट है, ये भी बहुत ईजी है, ठीक है। अगला आता है हमारा अमाइंस। अमाइंस से आता है हमारा सबसे इंपॉर्टेंट डाइएजोनियम सॉल्ट। इसका तो हर शिफ्ट में 110% मैं गारंटी ले रहा हूं डाइएजोनियम सॉल्ट से क्वेश्चन आ रहा होगा, ठीक है। आखिरी हमारा सब टॉपिक आता है केमिस्ट्री का, एरोमेटिक कंपाउंड्स का, जो है वो है directivity and Friedel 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 Craft alkylation and acylation. ये दो सब टॉपिक है एरोमेटिक कंपाउंड्स, कितना वास्ट चैप्टर है, लेकिन खाली इन दो सब टॉपिक्स के क्वेश्चन लगा के चले जाना, इनके बारे में थोड़ा सा थ्योरी पढ़ जाना, क्वेश्चन देखने की प्रोबेबिलिटी तुम्हारी 70-80% हो जाएगी, ठीक है। हमने सारे टॉपिक्स ऑलमोस्ट कवर कर लिए, अब जरा एक बार थोड़ी मैथ्स लगाते हैं। टोटल सब टॉपिक्स तुमको देखने को मिलेंगे 12, ठीक है, वैसे तो 11 है लेकिन 12 मान के चल रहे हैं, और केमिस्ट्री में तुम्हें 15 देखने को मिलेंगे। टोटल करोगे तुम 27 निकल के आएंगे, अप्रोक्सीमेटली हम 25 मान लेते हैं, ठीक है। तो टोटल मार्क्स निकालोगे, हर टॉपिक से एक क्वेश्चन तो आ रहा होगा, 100 मार्क्स तुमको देखने को मिल गया। अब 100 मार्क्स में से हो सकता है तुम आधे क्वेश्चन नहीं बना पाओ, थोड़े बहुत नहीं बना पाओ, तो 80 मार्क्स तुम्हारे कहीं नहीं जा रहे हैं। अगर इन सब टॉपिक्स पे अगले 5-6 दिन जब भी तुम्हारा एग्जाम है, अगले उसके पहले 5-6 दिन तुम पढ़ लिया अच्छे से, और इन सब टॉपिक्स को कवर करने में हार्डली 2 घंटे से ज्यादा नहीं लगेगा। एक सब टॉपिक्स दो घंटे, सब टॉपिक 2 घंटे में कर सकते हो, ठीक है। तो भाई पागलों की तरह लग जाओ अब तो, क्योंकि ये हमारा गोल्डन चांस है, हम इसको मिस नहीं कर सकते, ठीक है। तो भाई ऐसी तैसी मचा दे ना पेपर की, ठीक है, ऐसी तैसी मार देना और जाओ आप पढ़ लो। और हाँ भाई सब्सक्राइब और लाइक कर देना, क्योंकि इस वीडियो में बहुत जान लगी है। बाकी तुमको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी ऑर्गेनिक की क्रैश कोर्स की, ठीक है, और तुमको किसकी मिल जाएगी, टेलीग्राम की, जहाँ पे ये pdf अपलोडेड है, ठीक है। तो दोनों को चेकआउट कर लेना और क्रैश कोर्स तो जरूर से देख लेना। मिलते हैं ऐसी वीडियो में, bye bye, see you, tata. जाओ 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 अब चले।